आलू की टिक्की खाना किसे पसंद नहीं होता, लेकिन शादियों वाली आलू की टिक्की का स्वाद ही अलग होता है। हेलो जी नमस्ते, मैं हूं सलोनी और स्वागत है आपका Saloni ki Rasoi में। और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूं बिल्कुल शादियों वाली आलू की टिक्की घर पर बनाना बहुत ही आसान तरीके से
और बहुत ही कम चीज़ों के साथ। तो आइए शुरू करते हैं झटपट बनने वाली आलू की टिक्की बहुत ही आसान तरीके से। तो वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर और कमेंट भी करें। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ एक बार आप इस तरह से आलू की टिक्की बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए। I hope आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है। तो आइए शुरू करते हैं। आलू की टिक्की बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधा किलो आलू लिए हैं और इन आलूओं को उबाल कर छील लिया है और अब हम इन्हें कद्दूकस करेंगे। इस तरह से आप कोई भी कद्दूकस ले सकते हैं और इस तरह इन सारे आलूओं को कद्दूकस कर लीजिए। बहुत ही आसानी से ये कद्दूकस हो जाते हैं। और ये देखिए, हमने सारे आलूओं को इसी तरह से कद्दूकस कर लिया है। और अब मैं इन आलूओं में डालूँगी दो चम्मच अरारोट पाउडर। अरारोट पाउडर डालने से हमारी जो आलू की टिक्की होती है वो बहुत ही क्रिस्पी बनती हैं और इससे इनके टेस्ट में कोई अंतर नहीं आता। और जो ये शादियों वाले जो आलू की टिक्की होती हैं इसमें हलवाई इसी का यूज़ करते हैं, जिससे इनकी आलू की टिक्की बहुत ही क्रिस्पी बनती है। और अब इस तरह से हम सारे पाउडर को इन आलूओं में मिक्स कर देंगे। बहुत ही आसानी से ये सारा पाउडर इन आलूओं में मिक्स हो जाएगा। ये देखिए कितने अच्छे से हमारा एक आलूओं का डो बन करके रेडी हो गया है। अब मैंने हाथों पे लगाया है थोड़ा सा तेल।
और अब थोड़े से आलू लेकर मैं इस तरह से इनके गोल गोल पेड़े से बना लूँगी। हमें आलू की जिस शेप की टिकिया चाहिए हम उसी तरीके से आलू की टिक्की का डिज़ाइन बनाएँगे। और ये देखिए इस तरह से आसानी से ये हमारी आलू की टिक्की बन करके रेडी हो चुकी हैं। अब हम इसी तरह से अपने सारे आलूओं को बना करके रेडी कर लेंगे। तेल लगाने से ये आलू हमारे हाथों को बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे, इसलिए आप आलू की टिकिया बनाते समय पहले अपने हाथों को थोड़ा सा ऑयल ज़रूर लगा लें। और ये देखिए कितने बढ़िया से हमारे सारे आलूओं की टिक्की बन करके रेडी हो चुकी हैं। और बस अब मैंने एक ली है कढ़ाई और इस कढ़ाई में बहुत ही कम तेल का यूज़ किया है। आज जो हम आलू की टिक्की बनाने वाले हैं वो कढ़ाई में बनाने वाले हैं और बहुत ही कम तेल में बनाने वाले हैं। अक्सर जब भी हम आलू की टिक्की बनाते हैं तो हमारी ये शिकायत रहती है कि वो ज़्यादा ऑयली होती हैं और अगर हम कम तेल का यूज़ करते हैं तो हमारे आलू की टिक्की चिपक जाती हैं तवे से। तो इसलिए आज हम कढ़ाई का यूज़ करेंगे और बहुत ही कम तेल में अपने आलू की टिक्की को फ्राई करेंगे।
जो लोग ज़्यादा ऑयली नहीं खाते वो भी इन आलू की टिक्कियों को खा सकते हैं और उन्हें कोई भी आलू की टिक्की नुकसान देने वाली नहीं है। बस जो तेल मैंने इसमें डाल दिया है उसी तेल में मैं अपनी सारी आलू की टिक्की को बनाऊंगी। और ये देखिए थोड़ी देर बाद कितनी बढ़िया से हमारी आलू की टिक्की सिक चुकी है। और अब हम इन्हें पलट देंगे। ये देखिए कितनी सुंदर आलू की टिक्की हमारी रेडी हो चुकी है और ना ही तो ये तली से चिपक रही हैं और बिल्कुल ना ये फटी हैं। कितनी आसानी से हमारी सारी आलू की टिक्की सिक चुकी है। और ये देखिए इस तरह से अगर मैं इन्हें चलाऊंगी तो ये बिल्कुल भी तली से नहीं चिपकी है। ये देखिए, और हमारे आलू टिक्की का कलर देखिए कितना प्यारा कलर आ चुका है। और लगभग पाँच मिनट के बाद ये देखिए कितनी बढ़िया दूसरी साइड से भी हमारे आलू की टिक्की सिक चुकी है। अब मैं बाकी सारी आलू की टिक्कियों को निकाल कर एक प्लेट में रख लूँगी और जो आलू की टिक्की हमें सर्व करनी है सिर्फ उसी को हम अपनी कढ़ाई में रहने देंगे। और ये देखिए कितनी सुंदर आलू की टिक्की हमारी रेडी हो चुकी है। आप ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन अगर आपको शादियों वाली कुरकुरी आलू की टिक्की चाहिए तो उसके लिए आप इस तरीके से एक कटोरी लीजिए और उस कटोरी से अपनी आलू की टिक्की को इस तरह से दबा दीजिए हल्का सा। ये देखिए कितनी आसानी से हमारे आलू की टिक्की फैल चुकी है। और बस अब हम इसी तरह से सिकने देंगे। आप इसे जितनी हल्की आंच पर सेकेंगे उतनी ही ये ज़्यादा कुरकुरी बनेंगी। अगर आप इसे तेज़ आंच पर सेकेंगे तो ये जल जाएंगी और बिल्कुल भी क्रिस्पी नहीं बनेंगी। इसलिए मध्यम आंच पर ये देखिए इस तरह से अपनी आलू की टिक्की को हम सेकेंगे। ये देखिए हमारी आलू की टिक्की इस साइड से सिक चुकी है। अब हम इसे पलट देंगे। ये देखिए कितनी प्यारी एक साइड से हमारी सिक चुकी है, बिल्कुल क्रिस्पी, और दूसरी साइड से भी अब हमारे आलू की टिक्की बिल्कुल परफेक्ट हो चुकी है। और हमने उसी तेल का यूज़ किया है, हमने दूसरे तेल का यूज़ नहीं किया है इसमें, और एक बूंद भी तेल हमने नहीं डाला है। बहुत ही कम तेल में हमारी आलू की टिक्की बन करके रेडी हो चुकी है। और ये देखिए अब हम करेंगे अपनी आलू की टिक्की को सर्व। इसके लिए मैंने आलू की टिक्की को फैला लिया है और उसके ऊपर से डाला है थोड़ा सा दही।
और अब मैं इसमें डालूंगी घर पर बनाई हुई इमली की चटनी। अगर आपको मेरी इमली की चटनी की रेसिपी देखनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर विज़िट करें। और अब मैं इसमें डालूंगी स्वाद अनुसार नमक।
थोड़ा सा भुना जीरा पाउडर, थोड़ा सा डालेंगे हम इसमें चाट मसाला और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से हमारी चाट का कलर बहुत बढ़िया आएगा। और बस अब मैं इसमें थोड़ी सी दही और डालूँगी। और ये देखिए हमारी शादियों वाली स्पेशल aalu tikki चाट हो चुकी है बिल्कुल रेडी। तो एक बार आप इस तरीके से इस आलू की टिक्की की चाट को ज़रूर ट्राई कीजिए। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। और प्लीज़ अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और कमेंट भी करें।